वीरों की धर्ती राजस्तान को मेरा कोटी-कोटी नमन। ये धर्ती बार-बार जो विकास से समर्पित लोग हैं, उनकी प्रतिक्षा करती हैं, बुलावा भी भेजती हैं। और मैं देश की और से विकास की नई-नई सोगात इस विर धरा को उसके चरणों में समर्पित करने के लिए निरंतर प्रयास करता हूँ। आज यहां विकानेर और राजस्तान के लिए 24,000 करोड उपिय की विकास परियोजनाओं का लोकारपन हुआ है। राजस्तान को कुछी महिने के भीतर में दो-दो आधुनिक 6-9 एक्सप्रेस वे मिले हैं। फरिवरी महिने में मैंने दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस कोरिडोर की उसके दिल्ली दोसा लार्चोर सेक्षन का लोकारपन किया था। और आज यहां अमरत्सर जामनगर एक्सप्रेस वे के 500 किलोमेटर सेक्षन को देश को समर्पित करने का सवभागे मिल रहा है। यानि एक तरह से एक्सप्रेस वे के मामले में राजस्तान ने डबल सेंचिरी मार दी है। साथियों, आज इन्डियोबल एनर्जी की दिशा में राजस्तान को आगे ले जाने के लिए ग्रीन एनर्जी कोरिडोर का भी लुकारपन हुआ है। विकानेर में E.S.I.C. अस्पताल का काम भी पुरा हो गया है। मैं इन सभी विकास कारियों के लिए विकानेर और राजस्तान के लोगों को बहुत बहुत बधाई देता हूँ। साथियों कोई भी राज्य विकास की दोड़ में आगे तम निकलता है जब उसके सामर्थ की उसकी संभावनाओं की सही पहचान की जाए। राजस्तान तो अपार सामर्थ और संभावनाओं का केंद्र रहा है। और रेल्वे से पूरे राजस्तान में परियतन से जुड़े अवसरों का भी विस्तार होगा। इसका सबसे बड़ा लाप यहां के युवाओं को होगा राजस्तान के बेटे बेटियों को होगा। साथियों आज जिस ग्रीन फ्रील्ड एक्स्प्रेस वे का लोकारपन हुआ है। यह कोरिडोर राजस्तान को हर्याना, पंजाब, गुजराथ और जम्मु कश्मीर से जोड़ेगा। जामनगर और कंडला जैसे बड़े कॉमर्शियल सीपॉर्ट भी इसके जरिये राजस्तान और विकानेर से सीधे जुड़ जाएंगे। एक तरफ जहां विकानेर से अमर्शर और जोड़पूर की दूरी कम हो जाएगी, तो वहीं जोड़पूर से जालोर और गुजराथ की दूरी भी गड़ जाएगी। इसका लाप इस पूरे छेत्र के किसानों और व्यापारियों को बड़े पैमाने पर मिलेगा। यानि एक तरफ से ये एक्स्प्रेस वे पूरे पस्तिमी भारत को उसके अउद्यों की कतिविवियों को नई ताकत देगा। खास कर देश की ओइल फिल्ड रिफाइनरी इसके जरिये जुड़ेगी। सप्लाइचेंस मजबूत होगी। और देश को एक आर्थिक्स रप्तार मिलेगी। साथियों आज यहां विकाने रतंगर रेल लाइन के दोरिकरण का काम भी प्राग्रम हुआ है। हमने राजस्तान में रेलिवे के विकास को भी अपनी प्राश्पिक्ता में रखा है। 2004 से 2014 के बीच राजस्तान को रेलिवे के लिए हर साल आउसतन एक हजार करोड रुपे से भी कम मिले थे। जबके हमारी सरकार ने राजस्तान में रेलवे के विकास के लिए हर साल आउस्तन करीब करीब 10,000 करोड रुपे दिये हैं आज यहां तेज रप्तार से नई रेल लाइने बीच रही हैं रेलवे ट्रेक्स का तेजी से विद्धूति करन हो रहा है साथियों इंफ्रास्टेक्टर के इस विकास का सबसे ज़्यादा छोटे व्यापारियों और कुटी रुद्योगों को मिलता है विकानेर तो अचार, पापड, नमकीन और यसे तमाम उत्पादों के लिए पूरे देश में प्रसीद्ध है कनेक्टिविटी और अच्छी होगी तो यहां के कुटुरुद्योग कम लागत में अपना माल देश के कौने-कौने तक पहुचा पाएंगे देश वाचियों को भी विकानेर के स्वादिश्ट उत्पादों का आनंद जादा आसानी से मिल पाएगा साथियों बिते नव वर्षों में हमने राजस्तान के विकास के लिए हर संभव प्रयास किया है जो बॉर्डर इकला इलाके बसकों से विकास से मंचित थे उनके डेवलप्मेंट के लिए हमने वाइबरेंट विलेज योजना शुरू की है हमने सिमांद गाउं को देश का पहला गाउं गोशित किया है इससे इन छेत्रों में विकास हो रहा है देश के लोगों को भी सिमांद छेत्रों में जाने की दिलतस्पी बढ़ रही है इससे बॉर्डर पर बसे खेत्रों में भी विकास की नई उर्जा पहुँची है साथियों हमारे राजस्तान को साला सर बाला जी और करणी माता ने इतना कुछ दिया है इसलिए तो विकास के मामले में भी सबसे उपर होना चाहिए आज भारत सरकार इसी भावना के साथ लगातार विकास के कामों को बल दे रही है पूरी ताकत जोंक रही है मुझे विश्वास है हम सब साथ मिलकर राजस्तान के विकास को और भी तेज गती से आगे बढ़ाएंगे मैं फिर एक बार आप सब को बहुत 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 धन्यवाद